वर्चस्व के लिए गैंगवॉर की बहुत सी कहानियां आपने सुनी होंगी, लेकिन किन्नरों में इलाके को लेकर इस तरह की खूनी जंग कम ही देखी सुनी होगी। हालांकि दिल्ली में ऐसा मामला देखने में आया है। दरअसल Delhi Police की स्पेशल सेल ने रविवार को इनामी कॉन्ट्रैक्ट किलर गगन और Varun को गिरफ्तार किया है। उसने kinnar Ekta Joshi की हत्या के मामले में गिरफ्तारी की है। बीते साल 5 सितंबर को नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में Ekta Joshi की हत्या कर दी गई थी। पुलिस को आरोपियों से इस हत्याकांड से जुड़ी अहम जानकारी मिली है, लेकिन साथ ही किन्नरों के बीच इलाके में वर्चस्व के लिए खूनी संग्राम होने का भी पता चला है। Delhi Police की स्पेशल सेल ने आज तक के रिपोर्टर तंसीम हैदर को बताया कि मामला किन्नरों के तीन गुटों से जुड़ा हुआ है। एक गुट फरीदाबाद के किन्नरों का है, जिसे सोनम और वर्षा लीड करती हैं। दूसरा गुट GTB Enclave का है, जिसे मंजूर इलाही के साथ कमल हेड करती हैं। तीसरा गुट है Ekta Joshi और उसकी गुरु अनीता जोशी का। पुलिस ने बताया कि सोनम, वर्षा, मंजूर इलाही और कमल की GTB Enclave में रहने वाली kinnar Ekta Joshi और उसकी गुरु अनीता जोशी से रंजिश चल रही थी। इसका कारण था दिल्ली के यमुना पार इलाके में पैसों का कलेक्शन और अनीता का Ekta को अपना उत्तराधिकारी घोषित करना। Ekta Joshi और अनीता को यमुना पार से पैसे कलेक्ट करने से रोका जा रहा था और वह इसके लिए तैयार नहीं थी। इसी को लेकर शुरू हुई वर्चस्व की लड़ाई कट्टर दुश्मनी में तब्दील हो गई। किन्नरों के चार ग्रुप सोनम, वर्षा, मंजूर इलाही और कमल ने Ekta और अनीता को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया। इसके लिए उन्होंने 55 लाख रुपए की सुपारी अपराधी Gagan Pandit और उसके साथियों को दी। यहाँ बता दें कि अमूमन किन्नरों के इलाके बटे हुए होते हैं। एक के इलाके में दूसरे किन्नर पैसों के कलेक्शन के लिए नहीं जाते। इस व्यवस्था का पालन काफी सख्ती से होता है। किन्नरों के गुरु का पूरे इलाके पर दबदबा रहता है। वह अपने इलाकों के सभी किन्नरों से पैसे भी वसूलता है। हर इलाके का एक गुरु होता है और इन गुरुओं में ही पूरी दिल्ली का एक गुरु चुना जाता है। कुल मिलाकर ये करोड़ों का खेल है। आज तक से बातचीत में Delhi Police की स्पेशल सेल के डीसीपी प्रमोद कुशवाहा ने बताया कि Ekta Joshi के कत्ल की साजिश की कहानी GTB Enclave से शुरू होती है। यहाँ छह डीडीए फ्लैट को मिलाकर किन्नरों का एक बड़ा कंपाउंड बना हुआ है। उन्होंने इसे एक बड़े बंगलानुमा घर में तब्दील किया हुआ है। इसी आलिशान बंगले में kinnar Ekta Joshi भी रहा करती थी। उनकी और अन्य किन्नरों की गुरु अनीता जोशी भी इसी कंपाउंड में साथ में रहती थी। वे 5 सितंबर 2020 की रात थी जब Ekta Joshi का खून किया गया था। घटना वाले दिन Ekta शॉपिंग करने के बाद 9 बजे के आसपास घर लौटी थी। उनकी गाड़ी सड़क पर कंपाउंड के गेट पर रुकी। Ekta अपना वैनिटी बैग और शॉपिंग बैग लेकर नीचे उतरी। साथ में गुरु अनीता भी नीचे उतरी। तभी पीछे से एक सफेद रंग की स्कूटी Ekta के पास आई। उस पर पीछे बैठे सवार ने Ekta को बेहद करीब से एक के बाद एक चार गोलियां मारी। Ekta की मौके पर ही मौत हो गई। हत्या के बाद पुलिस को पूछताछ में पता चला कि अनीता जोशी की उत्तराधिकारी घोषित होने के बाद पैसे के लेन देन का सारा हिसाब Ekta ही रखती थी। इससे किन्नरों में Ekta का रुतबा बन चुका था। वह पूरी दिल्ली की गुरु बनने की रेस में शामिल हो गई थी, लेकिन उससे पहले ही उनकी हत्या कर दी गई।
पुलिस को मुखबिर के जरिए इस बात की जानकारी मिली है कि Ekta Joshi की हत्या में कॉन्ट्रैक्ट किलर्स का इस्तेमाल किया गया है। वह सीसीटीवी फुटेज के हवाले से कहती है कि गोली चलाने वाले बेहद प्रोफेशनल थे। पुलिस ने कत्ल के दिन और उससे पहले इस इलाके में इस्तेमाल होने वाले मोबाइल फोन का डेटा खंगालना शुरू कर दिया। Ekta Joshi की कॉल डिटेल्स से पता चला कि वह मेरठ, गाजियाबाद और वेस्ट यूपी के कई अपराधियों से फोन पर बातचीत करती थी। इस सिलसिले में पुलिस तमाम कॉन्ट्रैक्ट किलर्स के नंबर तलाश रही थी। इसी बीच उसे Aamir नाम के कॉन्ट्रैक्ट किलर की लोकेशन मिली, जो हत्या वाले दिन दिल्ली में था। ये लोकेशन GTB Enclave में Ekta के कत्ल के दौरान वहीं पाई गई। साजिश का पहला सिरा पकड़ते ही पुलिस ने मेरठ के इस्माइल वाली गली से Aamir को गिरफ्तार कर लिया। उसके साथ सोहेल नाम का शख्स भी गिरफ्तार किया गया। सोहेल के पास से भी पुलिस को ऑटोमेटिक पिस्टल और कारतूस बरामद हुए। पुलिस ने बताया कि Aamir से जब सख्ती से पूछताछ की गई तो उसने खुलासा कर दिया कि kinnar Ekta का कत्ल Gagan Pandit ने किया था। कत्ल के बाद Aamir और गगन दोनों वापस मेरठ भाग गए थे। हत्यारों को खोज रही पुलिस ने Gagan Pandit पर एक लाख रुपए का इनाम घोषित कर दिया था। UP police भी गगन का सुराग तलाश रही थी। इसी बीच Delhi Police के इंस्पेक्टर शिव कुमार को सूचना मिली कि Gagan Pandit स्कॉर्पियो के जरिए निरंकारी समागम ग्राउंड से होते हुए अपने एक साथी से मिलने आने वाला है। इसका फायदा उठाते हुए पुलिस ने गगन को उसके एक साथी Varun के साथ दबोच लिया। दोनों के कब्जे से 0.32 बोर और 315 बोर के दो तमंचे समेत कारतूस बरामद हुए हैं। पूछताछ में पता चला कि Varun गगन का राइट हैंड है, उस पर भी पचास हजार रुपए का इनाम है। वहीं गगन पर पहले ही हत्या डकैती के कई मामले चल रहे हैं। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी अमित ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।